धीमी सुनवाई में तेजी लाने के लिए वायसराय लॉर्ड इरविन ने 1 मई 1930 को आपातकाल की घोषणा की और मामले के लिए तीन उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से बना एक विशेष न्यायाधिकरण स्थापित करने के लिए एक अध्यादेश पेश किया। इस निर्णय ने न्याय की सामान्य प्रक्रिया को छोटा कर दिया क्योंकि ट्रिब्यूनल के बाद एकमात्र अपील इंग्लैंड में स्थित प्रिवी काउंसिल में थी।
2 जुलाई 1930 को उच्च न्यायालय में एक बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की गई थी जिसमें अध्यादेश को इस आधार पर चुनौती दी गई थी कि यह अधिकार के बाहर है और इसलिए अवैध है। वायसराय के पास न्याय निर्धारण की पारंपरिक प्रक्रिया को छोटा करने की कोई शक्ति नहीं थी। याचिका में तर्क दिया गया कि भारत रक्षा अधिनियम 1915 ने वायसराय को एक अध्यादेश लाने और ऐसे न्यायाधिकरण की स्थापना करने की अनुमति दी, केवल कानून व्यवस्था के खराब होने की स्थिति में, जैसा कि इस मामले में दावा किया गया था, नहीं हुआ था। हालांकि याचिका को समय से पहले होने के कारण खारिज कर दिया गया था।
कार्डन नोआर्ड ने सरकार पर डकैतियां चलाने, हथियारों और गोला बारूद के अवैध अधिग्रहण समेत अन्य आरोप पेश किए। लाहौर के पुलिस अधीक्षक जी टी एच हैमिल्टन होर्डिंग के साक्ष्य ने अदालत को चौंका दिया। उन्होंने कहा कि उन्होंने पंजाब के मुख्य सचिव से लेकर राज्यपाल तक के विशेष आदेशों के तहत आरोपियों के खिलाफ पहली सूचना रिपोर्ट दर्ज की थी और उन्हें मामले के विवरण की जानकारी नहीं थी। अभियोजन मुख्य रूप से पीएन घोष, हंस राज वोहरा और जय गोपाल के साक्ष्य पर निर्भर था, जो एचएसआरए में सिंह के सहयोगी थे। 10 जुलाई 1930 को ट्रिब्यूनल ने 18 आरोपियों में से केवल 15 के खिलाफ आरोप लगाने का फैसला किया और उनकी याचिकाओं को अगले दिन सुनवाई के लिए लेने की अनुमति दी। मुकदमा 30 सितंबर 1930 को समाप्त हो गया। जिन तीन आरोपियों पर आरोप वापस ले लिए गए, उनमें दत्त भी शामिल थे, जिन्हें पहले ही असेंबली बम मामले में आजीवन कारावास की सजा दी गई थी।
अध्यादेश और न्यायाधिकरण 31 अक्टूबर 1930 को समाप्त हो जाएगा क्योंकि इसे केंद्रीय विधानसभा या ब्रिटिश संसद द्वारा पारित नहीं किया गया था। 7 अक्टूबर 1930 को ट्रिब्यूनल ने सभी सबूतों के आधार पर अपना 300 पन्नों का फैसला सुनाया और निष्कर्ष निकाला कि सॉन्डर्स की हत्या में सिंह, सुखदेव और राजगुरु की भागीदारी साबित हुई थी। उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई। अन्य आरोपियों में से तीन को बरी कर दिया गया। अजॉय घोष, जतीन्द्रनाथ सान्याल और देसराज कुंदन लाल को सात साल की सश्रम कारावास की सजा मिली, प्रेम दत्त को पांच साल की सश्रम कारावास की सजा मिली और शेष सात, किशोरी लाल, महाबीर को सिंह, विजय कुमार सिन्हा, शिव वर्मा, गया प्रसाद, जयदेव और कमलनाथ तिवारी सभी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई।
पंजाब प्रांत में एक रक्षा समिति ने प्रिवी काउंसिल में अपील करने की योजना बनाई।
सिंह शुरू में अपील के खिलाफ थे, लेकिन बाद में इस उम्मीद में सहमत हो गए कि अपील ब्रिटेन में एचएसआरए को लोकप्रिय बनाएगी। अपीलकर्ताओं ने दावा किया कि ट्रिब्यूनल बनाने वाला अध्यादेश अमान्य था, जबकि सरकार ने प्रतिवाद किया कि वायसराय को इस तरह का ट्रिब्यूनल बनाने का पूरा अधिकार था। अपील को न्यायाधीश विस्काउंट डुनेडिन ने खारिज कर दिया।
प्रिवी काउंसिल में अपील की अस्वीकृति के बाद कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय ने 14 फरवरी 1931 को इरविन के समक्ष दया अपील दायर की। कुछ कैदियों ने महात्मा गांधी को हस्तक्षेप करने की अपील भेजी। 19 मार्च 1931 के अपने नोट्स में वायसराय ने दर्ज किया, लौटते समय गांधी जी ने मुझसे पूछा कि क्या वो bhagat singh के मामले के बारे में बात कर सकते हैं, क्योंकि अखबारों में 24 मार्च को उनकी फांसी की खबर छपी थी। वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण दिन होगा क्योंकि उस दिन कांग्रेस के नए अध्यक्ष को कराची पहुंचना था और खूब गर्मा-गर्म चर्चा होने वाली थी। मैंने उसे समझाया कि मैंने इस पर बहुत सावधानी से विचार किया है, लेकिन मुझे सजा कम करने के लिए खुद को समझाने का कोई आधार नहीं मिला। ऐसा प्रतीत हुआ कि उसे मेरा तर्क वजनदार लगा।
ग्रेट ब्रिटेन की कम्युनिस्ट पार्टी ने मामले पर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की। इस मामले का इतिहास, जिसका हमें राजनीतिक मामलों के संबंध में कोई उदाहरण नहीं मिलता है, निर्दयता और क्रूरता के लक्षणों को दर्शाता है जो ब्रिटेन की साम्राज्यवादी सरकार की फूली हुई इच्छा का परिणाम है ताकि लोगों में भय पैदा किया जा सके। दमित लोगों के दिल। सिंह और साथी एचएसआरए कैदियों को जेल से छुड़ाने की योजना विफल रही। एचएसआरए सदस्य दुर्गा देवी के पति भगवती चरण वोहरा ने इस उद्देश्य के लिए बम बनाने का प्रयास किया, लेकिन दुर्घटनावश विस्फोट होने से उनकी मृत्यु हो गई।
सिंह, राजगुरु और सुखदेव को लाहौर षड्यंत्र मामले में मौत की सजा सुनाई गई और 24 मार्च 1931 को फांसी देने का आदेश दिया गया। कार्यक्रम को 11 घंटे आगे बढ़ाया गया और तीनों को 23 मार्च 1931 को शाम साढ़े सात बजे फांसी दे दी गई लाहौर जेल में। ये बताया गया है कि उस समय कोई भी मजिस्ट्रेट सिंह की फांसी की निगरानी करने को तैयार नहीं था जैसा कि कानून द्वारा आवश्यक था। इसके बजाय एक मानद न्यायाधीश द्वारा निष्पादन की निगरानी की गई, जिन्होंने तीन डेथ वारंट पर भी हस्ताक्षर किए, क्योंकि उनके मूल वारंट समाप्त हो गए थे। फिर जेल अधिकारियों ने जेल की पिछली दीवार में एक छेद तोड़ दिया, शवों को हटा दिया और गुपचुप तरीके से गंडा सिंह वाला गांव के बाहर अंधेरे की आड़ में तीन लोगों का अंतिम संस्कार कर दिया और फिर राख को लगभग दस सतलज नदी में फेंक दिया। फिरोजपुर से किलोमीटर 6.2 मील।
सिंह के मुकदमे को सुप्रीम कोर्ट ने आपराधिक न्यायशास्त्र के मौलिक सिद्धांत के विपरीत बताया है क्योंकि अभियुक्तों के लिए खुद का बचाव करने का कोई अवसर नहीं था। विशेष न्यायाधिकरण मुकदमे के लिए अपनाई गई सामान्य प्रक्रिया से अलग था और इसके फैसले के खिलाफ केवल ब्रिटेन में स्थित प्रिवी काउंसिल में अपील की जा सकती थी। आरोपी अदालत से अनुपस्थित थे और फैसला एकपक्षीय पारित कर दिया गया।
विशेष न्यायाधिकरण बनाने के लिए वायसराय द्वारा पेश किया गया अध्यादेश केंद्रीय विधानसभा या ब्रिटिश संसद द्वारा कभी अनुमोदित नहीं किया गया था और अंततः ये बिना किसी कानूनी या संवैधानिक पवित्रता के समाप्त हो गया।
फांसी की घटनाएँ प्रेस द्वारा व्यापक रूप से रिपोर्ट की गईं, खासकर जब वे कराची में कांग्रेस पार्टी के वार्षिक सम्मेलन की पूर्व संध्या पर हुई। गांधी को गुस्साए युवाओं द्वारा काले झंडे के प्रदर्शन का सामना करना पड़ा, जिन्होंने गांधी मुर्दाबाद के नारे लगाए। न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया, संयुक्त प्रांत के कानपुर शहर में आतंक का राज और कराची के बाहर एक युवक द्वारा महात्मा गांधी पर हमला, bhagat singh और दो साथी हत्यारों की फांसी पर भारतीय चरमपंथियों के जवाबों में से एक थे।
हड़तालें और शोक हड़तालें बुलाई गई। कराची अधिवेशन के दौरान कांग्रेस पार्टी ने घोषणा की, किसी भी आकार या रूप में राजनीतिक हिंसा से खुद को अलग करते हुए और इसे अस्वीकार करते हुए यह कांग्रेस bhagat singh, सुखदेव और राजगुरु की बहादुरी और बलिदान की प्रशंसा करती है और इन लोगों की मौत पर उनके शोक संतप्त परिवारों के साथ शोक मनाती है। कांग्रेस की राय है कि उनकी तिहरी फांसी एक प्रचंड प्रतिशोध की कार्रवाई थी और राष्ट्र की सजा में कटौती की सर्वसम्मत मांग का जानबूझकर उल्लंघन था। इस कांग्रेस की यह भी राय है कि ब्रिटिश सरकार ने दोनों देशों के बीच सद्भावना को बढ़ावा देने का एक सुनहरा अवसर खो दिया है, जिसे इस समय महत्वपूर्ण माना जाता है और शांति के तरीकों को जीतने के लिए एक पार्टी को प्रेरित किया गया है। निराशा राजनीतिक हिंसा का सहारा लेती है।
29 मार्च 1931 के यंग इंडिया के अंक में गांधी ने लिखा, bhagat singh और उनके दो साथियों को फांसी दे दी गई। कांग्रेस ने अपनी जान बचाने के लिए कई प्रयास किए और सरकार ने भी उससे बहुत उम्मीदें की, लेकिन सब व्यर्थ गया। bhagat singh जीना नहीं चाहते थे। उन्होंने माफी मांगने या अपील दायर करने से भी इनकार कर दिया। bhagat singh अहिंसा के उपासक नहीं थे, लेकिन वे हिंसा के धर्म को भी नहीं मानते थे। उन्होंने लाचारी के कारण और अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए हिंसा का सहारा लिया। अपने आखिरी पत्र में bhagat singh ने लिखा, मुझे युद्ध करते समय गिरफ्तार कर लिया गया है। मेरे लिए कोई फांसी नहीं हो सकती। मुझे तोप के मुंह में डालकर उड़ा दो। इन वीरों ने मृत्यु के भय पर विजय पा ली थी। आइए हम उनकी वीरता के लिए उन्हें हजार बार नमन करें।
लेकिन हमें उनके कृत्य की नकल नहीं करनी चाहिए। लाखों निराश्रित और अपंग लोगों की हमारी भूमि में यदि हम हत्या के माध्यम से न्याय मांगने की प्रथा अपनाएँगे तो एक भयावह स्थिति होगी। हमारी गरीब जनता हमारे अत्याचारों का शिकार बनेगी। हिंसा की एक धर्म करने से हम अपने कार्यों का फल कटाई की जाएगी। इसलिए यद्यपि हम इन बहादुर लोगों के साहस की प्रशंसा करते हैं, हमें कभी भी उनकी गतिविधियों की निंदा नहीं करनी चाहिए। हमारा धर्म है अपने क्रोध को निगलना, अहिंसा के अनुशासन का पालन करना और अपना कर्तव्य निभाना।
23 मार्च को महात्मा गांधी ने वायसराय को पत्र लिखा था जिसमें उन्होंने bhagat singh, सुखदेव और राजगुरु के खिलाफ मौत की सजा को कम करने की अपील की थी। हालाँकि, ऐसे निराधार दावे किए गए हैं कि गांधी के पास सिंह की फांसी को रोकने का अवसर था। इसके विपरीत, यह माना जाता है कि गांधी जी का अंग्रेजों पर इतना प्रभाव नहीं था कि वे फांसी को रोक सकें, इसकी व्यवस्था करना तो दूर की बात है, लेकिन उन्होंने सिंह की जान बचाने की पूरी कोशिश की। गांधी समर्थकों का दावा है कि स्वतंत्रता आंदोलन में सिंह की भूमिका गांधी की नेता के रूप में भूमिका के लिए कोई खतरा नहीं थी, इसलिए उनके पास उन्हें मृत चाहने का कोई कारण नहीं था। गांधी ने हमेशा कहा कि वह सिंह की देशभक्ति के बहुत बड़े प्रशंसक थे। उन्होंने ये भी कहा कि वह सिंह की फांसी और उस मामले के लिए सामान्य रूप से मृत्युदंड के विरोध में थे और घोषणा की कि उनके पास इसे रोकने की कोई शक्ति नहीं थी।
सिंह की फांसी के बारे में गांधी ने कहा, सरकार को निश्चित रूप से इन लोगों को फांसी देने का अधिकार था। हालाँकि, कुछ अधिकार ऐसे हैं जो उन लोगों को श्रेय देते हैं जिनके पास वे हैं, अगर उनका उपयोग केवल नाम के लिए किया जाता है। गांधी ने एक बार मृत्युदंड के बारे में भी टिप्पणी की थी, मैं पूरी अंतरात्मा से किसी को भी फांसी पर चढ़ाए जाने से सहमत नहीं हो सकता। केवल भगवान ही जीवन ले सकता है, क्योंकि वह ही इसे देता है। गांधी जी नब्बे हज़ार राजनीतिक कैदियों को, जो उनके सत्याग्रह आंदोलन के सदस्य नहीं थे, गांधी इरविन समझौते के तहत रिहा कराने में कामयाब रहे थे। भारतीय पत्रिका फ्रंटलाइन की एक रिपोर्ट के अनुसार, उन्होंने सिंह, राजगुरु और सुखदेव की मौत की सजा को कम करने के लिए कई बार अनुरोध किया, जिसमें 19 मार्च 1931 की एक निजी यात्रा भी शामिल थी। उस दिन वायसराय को लिखे एक पत्र में उनकी फांसी के समय उसने कमियों के लिए बहुत आग्रह किया, यह न जानते हुए कि पत्र बहुत देर से आएगा। वायसराय लॉर्ड इरविन ने बाद में कहा,
जैसे ही मैंने श्री गांधी को मेरे सामने सजा कम करने का मामला रखते हुए सुना, मैंने सबसे पहले इस बात पर विचार किया कि निश्चित रूप से इसका क्या महत्व है कि अहिंसा के दूत इतनी ईमानदारी से एक ऐसे पंथ के भक्तों के हितों की पैरवी कर रहे हैं जो मूल रूप से उनके स्वयं के विरोध में है। लेकिन मुझे अपने फैसले को पूरी तरह से राजनीतिक विचारों से प्रभावित होने की अनुमति देना पूरी तरह से गलत मानना चाहिए। मैं ऐसे किसी मामले की कल्पना नहीं कर सकता जिसमें कानून के तहत सीधे तौर पर अधिक जुर्माना लगाया गया हो।
सिंह गदर पार्टी के संस्थापक सदस्य करतार सिंह सराभा को अपना नायक मानते थे। भगत गदर पार्टी के एक अन्य संस्थापक सदस्य भाई परमानंद से भी प्रेरित थे। सिंह अराजकतावाद और साम्यवाद की ओर आकर्षित थे। वो मिखाइल बाकुनिन की शिक्षाओं के शौकीन पाठक थे और उन्होंने कार्ल मार्क्स, व्लादिमीर लेनिन और लियोन ट्रॉट्स्की को भी पढ़ा था। अपने अंतिम वसीयतनामा, युवा राजनीतिक कार्यकर्ताओं के लिए, में उन्होंने अपने आदर्श को नए, यानी मार्क्सवादी आधार पर सामाजिक पुनर्निर्माण के रूप में घोषित किया है। सिंह गांधीवादी विचारधारा में विश्वास नहीं करते थे, जो सत्याग्रह और अहिंसक प्रतिरोध के अन्य रूपों की वकालत करती थी, और उन्हें लगता था कि ऐसी राजनीति शोषकों के एक समूह की जगह दूसरे को ले लेगी।
मई से सितंबर 1928 तक सिंह ने कीर्ति में अराजकतावाद पर लेखों की एक श्रृंखला प्रकाशित की। उन्हें इस बात की चिंता थी कि जनता अराजकतावाद की अवधारणा को गलत समझ रही है। उन्होंने लिखा कि लोग अराजकतावाद शब्द से डरते हैं। अराजकतावाद शब्द का इतना दुरुपयोग किया गया है कि भारत में भी क्रांतिकारियों को अलोकप्रिय बनाने के लिए उन्हें अराजकतावादी कहा जाने लगा है। उन्होंने स्पष्ट किया कि अराजकतावाद का तात्पर्य शासक की अनुपस्थिति और राज्य के उन्मूलन से है, व्यवस्था की अनुपस्थिति से नहीं। उन्होंने आगे कहा, मुझे लगता है कि भारत में सार्वभौमिक भाईचारे का विचार, संस्कृत वाक्य वसुधैव कुटुंबकम आदि का एक ही अर्थ है। उनका मानना था कि अराजकतावाद का अंतिम लक्ष्य पूर्ण स्वतंत्रता है, जिसके अनुसार कोई भी ईश्वर या धर्म के प्रति आसक्त नहीं होगा, न ही कोई धन या अन्य सांसारिक इच्छाओं के लिए पागल होगा। शरीर पर कोई बेड़िया या राज्य का नियंत्रण नहीं होगा। इसका मतलब है कि वे खत्म करना चाहते हैं चर्च, ईश्वर और धर्म, राज्य, निजी संपत्ति।
21 जनवरी 1930 को लाहौर षड्यंत्र केस की सुनवाई के दौरान bhagat singh और उनके एचएसआरए साथी लाल स्कार्फ पहनकर अदालत में पेश हुए। जब मजिस्ट्रेट ने अपनी कुर्सी संभाली तो उन्होंने समाजवादी क्रांति लंबे समय तक जीवित रहें, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल लंबे समय तक जीवित रहें, लोग लंबे समय तक जीवित रहें, लेनिन का नाम कभी नहीं मरेगा और साम्राज्यवाद मुर्दाबाद के नारे लगाए। bhagat singh ने तब अदालत में एक टेलीग्राम का पाठ पढ़ा और मजिस्ट्रेट से इसे थर्ड इंटरनेशनल को भेजने के लिए कहा। टेलीग्राम में कहा गया है, लेनिन दिवस पर हम उन सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ भेजते हैं जो महान लेनिन के विचारों को आगे बढ़ाने के लिए कुछ कर रहे हैं। हम रूस द्वारा किए जा रहे महान प्रयोग की सफलता की कामना करते हैं। हम अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक वर्ग आंदोलन के साथ अपनी आवाज मिलाते हैं। सर्वहारा जीतेगा, पूंजीवाद हारेगा, साम्राज्यवाद का नाश हो।
इतिहासकार के एन पणिक्कर ने सिंह को भारत के शुरुआती मार्क्सवादियों में से एक बताया। राजनीतिक सिद्धांतकार जेसन एडम्स का कहना है कि वह मार्क्स की तुलना में लेनिन के प्रति अधिक आकर्षित थे। 1926 के बाद से उन्होंने भारत और विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलनों के इतिहास का अध्ययन किया। अपनी जेल नोटबुक में उन्होंने साम्राज्यवाद और पूंजीवाद के संदर्भ में लेनिन और ट्रॉट्स्की के क्रांतिकारी विचारों को भी उद्धृत किया। अपनी फांसी के दिन bhagat singh जर्मन मार्क्सवादी क्लारा ज़ेटकिन द्वारा लिखित पुस्तक रेमिनिसेंस ऑफ लेनिन पढ़ रहे थे।
जब सिंह से पूछा गया कि उनकी आखिरी इच्छा क्या है तो उन्होंने जवाब दिया कि वह लेनिन के जीवन का अध्ययन कर रहे थे और वह इसे उनकी मृत्यु से पहले खत्म करना चाहते थे।
सुभाष चंद्र बोस ने कहा था कि bhagat singh युवाओं में नई जागृति के प्रतीक बन गए थे। नेहरू ने स्वीकार किया कि bhagat singh की लोकप्रियता एक नई राष्ट्रीय जागृति का कारण बन रही है। उन्होंने कहा, वो एक साफ सुथरे सेनानी थे जिन्होंने खुले मैदान में अपने दुश्मन का सामना किया। वो एक चिंगारी की तरह थे जो कुछ ही समय में एक ज्वाला बन गई और एक से बढ़कर एक फैल गई। देश के एक छोर से दूसरे छोर तक सर्वत्र व्याप्त अंधकार को दूर करना। सिंह की फांसी के चार साल बाद इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक सर होरेस विलियमसन ने लिखा, उनकी तस्वीर हर शहर और टाउनशिप में बिक्री पर थी और एक समय के लिए लोकप्रियता में खुद श्री गांधी की भी प्रतिद्वंद्वी थी।